इस बेरी के नेचे गुरुनानक देव जी ने तपस्या की, गुरुनानक देव जी की चर्ण शुभा प्राप्त होने के कारण इस पावन धरा की माठी चंदन हो गई मारदाने ने रवाब बजाई, गुरुनानक देव जी ने निरंगकार का ध्यान किया और यह अदो सरोवर प्रकट हुआ, यहां अश्टान करने से दुख रोक कश्ट दूर हो जाते हैं गुर्दवारा नानक सरसाहिब तक्त सच्छन शिरी हजूर साहब से दस किलो मीटर तक्षिन पश्चिम मिस्तित यह गुर्दवारा गुरुनानक देव जी की तपस्थली के रूप में जाना जाता है गुरु जी विदर जाते समय यहीं एक बेर के पेड़ के नीचे रुके थे उनके साथी भाई मर्दाना जी को प्यास लगी तो गुरु जी ने कहा रवाब बजाईए मर्दाना जी ने रवाब बजाना शुरू किया अचानक ठंडे और मेठे पानी का एक सरवर प्रकट हुआ आएए इस पवित्र और इतिहासी गुर्दवारे के दर्शन करने के लिए चलें आप यहे भी जान लीजिए यहां पहुंचे कैसे सच्छंट साहब से नांदेर के गुर्दवारों के लिए बस चलती है आप उस बस से यहां पहुंच सकते हैं या फिर टेक्सी अथवा आटो द्वारा भी यहां 25 से 30 मिनिट में पहुंचा जा सकता है आप वीडियो में अंतर जोड़े रहें मैं कोशिश करूँगा कि गुर्दानक देव जी की चरण शुभा प्राप्त इस स्थान के इतिहास से आपको परिशित करा सकूँ लगभग 30 सीडियां चेहने के बाद हम गुर्दवारा साहब में पहुंच गए हैं आए माथा टेक्ने के लिए गुर्दवारे में प्रिविश करते हैं गुर्दवारे में प्रिविश करते ही ऐसा प्रतीत होता है कि मानों अंदकार से प्रकाश की ओर आ गए हैं पालकी में गुरु स्वरूप शिरी गुरु गुर्ण साहब जी विराजमान हैं और गुरु घर के सेवक गुर्बानी का पाठ कर अंतर के पट खोलने का प्रयास करते हैं कभीर साहब का कथन है घूंघट के पट खोल तो को पिया मिलेंगे आए गरंती जिते गुर्दवारे का तिहार चाने ताही मर्दाना जी ने बेंटे गीते हैं सचे बाद्शादी एथे जालती बहुत का ढहल जाल के तेला जरनी आ रहां शिरी गुरु नान के देवजी महराज ने खुक्म लायां पाही रवाब जाओं पाही मर्दाना जी ने रवाब जाओं जालता सोमा पर गटोयां पाही मर्दाना जी ने जाल शक्यां बेंटी गीती सचे बाद्शादी जल बहुत मिठ़ा हैं शिरी गुरु नान के देवजी महराज ने ब्रमाया के तरती देवते आधी तरती है सगर के जल मिठ़ा हैं साथ गुरु बजनबला शकार है सानन इने नो एक कोडी ने आनके बेंटी गीती सचे बाद्शादी आप समरात हो मेरे भी दोख्य दोर करो शिरी गुरु नान के देवजी महराज ने उसकोडी नो सोमेतम इश्णान करवाया म। जाल शकायाते कोडी दा कोड़ दोर कीता हम। कोडी ने बेंटी गीते हम सचे बाद्शादी जेस्तरा मेरे दोख्य दोर कीते हम। इस से तला एत्य भी आउनवालियां संकता दी दोख्य दूर होया करन। सोमिन स्रोवर्दा वर भक्षों। स्री गुरु नान के देवजी महना आईने सोमिन स्रोवर्दा वर भक्षयं। ते होर भी वर भक्षें। जेमें जेसकर वजिकोई थी बोत्तना होय। दोख्य रोग लगगा होय। शर्दा पाव नना इस्तरा वर भक्ष्णान करें। मोलमंतल शाय पुता जाप करें अर्दाच बेंती करवाय। सात्य गुरु नादियां मनों कामना भूनियां कार्दें। सों में रिक्तों शरोबर त्यार हैं, एस सरोबर पेचे जाल बार हो नहीं पाया जांदान। स्री गुरु नान के देवुजी माराजी किर्पा नार। जाल दिन्या लायरां दर तीजों भायरिन्यान। सरोबर देदर भार साथ दी शेवां। साथो बजला छेरे पंजाब माराजार नजी सिंग ने करवाईं। ओनातो बाल सांत बाबा निदार सिंगी ने सेवा करवाईं। ओनातो बाल सांत बाबा सीशा सिंगी ने सेवा करवाईं। हान दे मजुद्धा मुखीम। सांत बाबा नरेंदर सिंगी। गुर्द्वारे की इतिहासिक प्रिष्भूमी का उलिख करते हुए, गुरंती जी ने बतलाया कि एक बार एक कोड़ी आया और गुरु साहब जी से विंती की किरपा करके मेरा कोड़ दूर करती जी ताकि मैं स्पीड़ा से चुटकार पा सकूँ, गुरु साहब ने उसे जरने के नीचे श्टनान कराया और जरने का पानी पिलाया, इस प्रकार गुरु जी की कृपा से रोगी का कुछ दूर हो गया, फिर उसने गुरु जी से विंती की कि यहां आप सरुवर बना दीजी ताकि कई लोग और यहां सरुवर होने का आशिरवर जिया और कहा कि जिस किसी के भी संतान नहीं या किसी बीमारी से पीडित है, वह यदी आस्ता के साथ सरुवर में डुक्की लगाए तो उसकी बनो कामना अवश्यकूरी होगी और उसके कश्टूर होंगी गुरु नानक देव जी बिदर जाते समय इसी बेर के वरक्ष के नीचे रुके थे, यहीं उन्होंने नौ दिन और नौ घड़ी तक तपस्या की थी शरद्धाल संगत आज भी इस तपस्तान में आकर गुरु नानक देवजी के उपदेशों का स्परन करती है यहां कावातावरन शांती में हैं और जी चाहता है कुछ समय यहां ध्यान लगा कर बैठें यह तपस्तान धातों से बनी गुरु नानक देवजी के जीवन को दर्शाने वाली विविद कलात्म करतियों से सुसजित है यह तपस्तान गुरु नानक देवजी के उपदेशों की याद देलाता है रहे कहा करते थे इश्वर एक है सदैव एक ही इश्वर की उपासना करो इश्वर सब जगे और प्रानी मात्र में मावजूद है इश्वर की भक्ती करने वालों को कभी किसी से भे नहीं रहता इमानदारी से और मेहनत कर उदर पूर्ती करनी चाहिए बुरा कारे करने के बारे में न सोचे और ना किसी को सताएं सदय प्रसंद रहना चाहिए गुरु नानक जी के उपदेश खुशहाली से जीने का मंत्र देते हैं नाम जपो, किरक करो और वंड के छको गुरु नानक देव जी ने एशिया में दूर दूर तक यात्रा की और समानता भाईचारा अच्छाई और सदाचार का उपदेश देते वे एक अध्वितिय आध्यात्मिक और समाजिक आदर्श प्रस्तुत किया गुरु नानक देव जी ने कहा हरी बिन तेरो को न सहाई काकी मात पितासुत बनिता को काहू को भाई अर्थात उस प्रभू के बिना कोई सहरा नहीं होता है काकी माँ बाप और पुत्र सब तु ही तो है दोस्तर कोई और ने लोग बच्यों को यहाम आथा टिकाकर गुरु जी का आशिरवाद प्रदान करना जाते हैं बोले सोने हाल चलो बोल दो बोले सोने हाल जस्परी सिंग जी तपस्थान नानक सर इस एतियासी गुर्दवारी के बारे में हमारी दर्शकों को बखला आए थे गुनानक देव जी और मांदारना जी आये सी ते इथे यहालत देख थो है मांदार जी ने क्या सी भी एथे जल नहीं है गा ते फिर गुनानक देव जी एत्व बढ़ाब बज़ाओ अरु già ऐ breakthrough ते ऐसे जल प्रटफ गिताता व्हुंग है गज़ाओ धीमठ घृर्प्वृ बढ़ामिति ते जरो नुनेफ परगों जा जी ने खें सहे यह वह पवित्र स्थान है जिसे गुरु नानक देव जी के चरणों की शोभा का स्वाभाग के प्राप्त हुआ है जो भी सिक्ष संगत अविचल नगर में सचकन साहब के दर्शन करने आती है नानक सर गुरुदवारे में भी दर्शन करने के लिए उस्थुक दिखाई देती है और इस पवित्र स्वरुवर में श्नांकर दुखों से छुटकार हपाती है इस स्वरुवर का जल ठंडा और मीठा है और फिर हो भी क्यों न यह यतियों सतियों और देवताओं की पावंस्थली जो कहलाती है कड़ुरु आप देखा है का रिष्टान सिमर्प्रव अपना मांतन वै अरोगा इस पवित्र सरोर रिष्टान करने से और भवान का सुमरेंड करने से वाह गुरुवरु का सुमरेंड करने से सिख धार्मिक अनुष्ठानों में सरोवर महतुन भूमिका निभाते हैं सिख सरोवर में इश्टान करते हैं जिसे इश्टान कहा जाता है नानक सर गुर्द्वारे का यह सरोवर भी आध्यात्मिक शुद्धता और काया कल्ब करने वाले गुणों का प्रतीक है दुनिया भर के तीर श्यात्री गुरू जी के आशिरवात की तलाश में इस सरोवर के पवितर जल्में श्टांग करते हैं अम्रेश सरोवर का शान, वातावरन, ध्यान, चिंतन और इश्वर के साथ जुड़ने की प्रेज़ना देता है इस सरोवर के जल्में पवितरता, विनुम्रता, समानता और सांपरदाईक सद्भाव भी समाहित है ट्रेवल विद नरेंदर आनन चैनल से प्यार करने वाले मित्रों यह नांदेट दर्शन गुर्दवारों का ग्यारवा एपिसोड है यदियाव, सच्छंड हजूर साहिब, गुर्दवारा निधान सिंग, गुर्दवारा नगीना घार्ट, गुर्दवारा हीरा घार्ट, गुर्दवारा संगत साहब, गुर्दवारा बौलित साहब आदिकाबी इतिहास चानना चाहते हैं उनके दर्शन की इच्छा रखते हैं मैंने डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दियावा है आप उन वीडियोस को भी अवश्य देखें मेरी कोशिश रहती है कि वीवी धर्मों से जूड़ी हुई भारत की सांस्कतिक विरासत को मैं आप तक पहुँचाऊं अभी गुर्दवारा माल टेकरी साहब और गुर्दवारा रतंगड साहब के वीडियो शेश हैं जिने जल्दी ही मैं आप के लिए अपलोट करूँगा यदि चैनल पर पहली बारा आए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर दें ताकि सबसे पहले आपको उनका नोटिफिकेशन मिल सके में तो आप जब भी मेरे चैनल पर आएं और वीडियो देखें तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को शेयर और लाइक करना न भूले आप पे लाइक और कमेंट्स मुझे प्रेयर न देते हैं कि मैं ठक कर बैठो नहीं आप के लिए नए से नए स्थान एक्स्प्लूर करता रहूं मैं आप से जल्दी ही मिलूँगा किसी और ट्रेवल डेसिनेशन पर ट्रिल देन यही कहूंगा हासते रहो वासते रहो गुरू दान नाम चापते रहो चैनल के माध्यम से मुझे से जुड़ने वाले मित्रों आप भी कहिए मेरे साथ वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की पते